गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ ये क्वेश्चन class 9th की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 2.4 फैक्टराइजेशन चैप्टर से क्वेश्चन लिया गया है। तो ये क्वेश्चन मैं शुरू करूँ इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैंने बहुत सारी 2.4 की वीडियोज और बना रखी है, जैसे एक्सरसाइज 2.1, एक्सरसाइज 2.2, और मैंने इनकी प्लेलिस्ट भी बना रखी है। तो आप अगर और वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 4 है factorise 12x square minus seven x plus one. दूसरा क्वेश्चन है two x square plus seven x plus three. तीसरा क्वेश्चन है six x square plus five x minus six. और चौथा क्वेश्चन है three x square minus x minus four. तो मैं ये जो वीडियोज है इसको four one, four two, four three, four five करके इसको बनाऊंगा, मतलब मैं इसके चार पार्ट करके बनाऊंगा, ठीक है। अगर आप लोगों को ये एक ही साथ चाहिए तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को बाद में एक ही साथ ये चारों वीडियोज अपलोड कर दूंगा, ठीक है, एक ही वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखेंगे। तो यहाँ पे हमें factorise करना है twelve x square minus seven plus one को, ठीक है। तो factorise करने के लिए हमें क्या देखना पड़ता है, देखो हमारे पास एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। तो यहाँ पर इस इक्वेशन से इस इक्वेशन को हमें कंपेयर करा करके ए की, बी की और सी की वैल्यू को देखना है कि कितना होगा, लेकिन ये काम रफली करना है। तो a is equal to कितना हो जाएगा, a is equal to twelve है, b is equal to minus seven है और c is equal to one है। यहाँ से एक बार अगर आपको पता चलेगा कि भाई a b c की वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पर आपको एक पहला काम करना पड़ता है, प्रोडक्ट ऑफ ए सी। क्या करना पड़ता है, प्रोडक्ट ऑफ ए सी। ए मतलब ये और ये, मतलब कि 12 into one is equal to twelve. तो ए सी का प्रोडक्ट कितना आ गया, 12 आ गया। अब इस 12 को ऐसे factorise करना है कि बी वन और बी टू मिले। ये जो बी होता है इसको हमें बी वन और बी टू में ब्रेक करना होता है। इस प्रकार से ब्रेक करना होता है कि या तो आप ऐड करें तो इसके इक्वल आ जाए, या फिर आप सब्ट्रैक्ट करें तो इसके इक्वल आ जाए। तो सबसे पहले हम 12 को प्राइम factorise करेंगे। टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। तो ये रहे हमारे फैक्टर 12 के। आप देखेंगे हम यहाँ पर तो एक तो हमारा बन रहा है कि टू टू जा फोर, क्या बन रहा है, टू टू जा फोर। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ टू इंटू टू, ये हो जाएगा हमारा बी वन मतलब कि फोर, और मैं यहाँ से ले रहा हूँ बी टू थ्री।
यानी कि एक फैक्टर बी वन हमारा बनेगा फोर और बी टू बनेगा हमारा थ्री। अब क्या करना होता है, मान लीजिए हमने एक बार डिसाइड कर लिया कि हम फोर लेंगे और थ्री लेंगे, तो हमें चेक करना पड़ता है दो कंडीशन। एक कि जो B one into B two है ये ए सी के इक्वल हो जाए, तो बी वन आपने क्या लिया है फोर और बी टू आपने क्या लिया है थ्री, तो जब आप फोर इंटू थ्री करेंगे तो ये ए सी कितना है, ए सी है ट्वेल्व, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व आ रहा है। ये पहली कंडीशन को फॉलो कर रहा है। कौन सी कंडीशन को फॉलो कर रहा है, पहली कंडीशन को फॉलो कर रहा है, B one into B two is equal to twelve. दूसरी कंडीशन होती है बी वन प्लस या minus B two is equal to B. तो यहाँ पर आप चाहे इसको इसको प्लस करो, चाहे इसको इसको माइनस करो, इसके इक्वल आना चाहिए। तो देखो बी वन कितना है फोर और बी टू कितना है थ्री और बी कितना है सेवन। तो जब हम यहाँ पर इसको प्लस कर लेंगे तो फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा सेवन। तो ये भी कंडीशन को फॉलो कर रहा है। तो हमारा यही दो कंडीशन है जिसको फॉलो करना चाहिए और तब हम ये वैल्यू को वहाँ पर पुट कर देते हैं। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, जब आप बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो आप आराम से सीख जाएंगे कि बी वन क्या होता है और बी टू क्या होता है। तो एक बार अगर आपने इतना समझ लिया कि मतलब हम ये सारा प्रोसेस करते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो क्या इतना लंबा करने की जरूरत है क्या? नहीं। अभी आप एक दो क्वेश्चन में ऐसे चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो मैं आपको दूसरा भी तरीका बताऊंगा। बस शर्ते आप ये राइट कर लो कि भाई एक कंडीशन हमें ये फॉलो कराना पड़ता है B one into B two is equal to A C, और दूसरा कंडीशन हमें ये फॉलो कराना पड़ता है कि B one plus minus B two is equal to B, ठीक है। ये दो कंडीशन आप जान लो। अब मैं इसको पहले मिटा दे रहा हूं, आप पहले चाहो तो नोट कर लो। अब देखो आप इतना लंबा थोड़ी करोगे, इतना तो बहुत लंबा हो जाएगा ना। तो आपको सबसे पहले क्या करना है भाई, ये ए है और ये बी सी है, तो आप बस इसको इसको मल्टीप्लाई कराओ यहीं पर। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, अपने मुंह ओरली करना है ना, मुंह से करना है। तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, तो यहाँ पर अपने दिमाग में फीड कर लेना है कि भाई ट्वेल्व आ गया। अब ट्वेल्व को हम किससे किससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्व को देखो हम या तो टू थ्री जा मल्टी, टू सिक्स जा मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या थ्री फोर जा मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या ट्वेल्व वन जा मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये तीन कर सकते हैं। अब देखो हमें b की वैल्यू सात लानी है, तो अगर इसको ऐड करेंगे तो आठ आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो चार आ जाएगा, ये नहीं हो सकता है। इसको ऐड करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, ये नहीं हो सकता है। इसको अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन आएगा, ऐड करेंगे तो सेवन आएगा, ये हो सकता है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। कुल मिला जुला के अब मैं आपको बताता हूं यहाँ पर बी वन की वैल्यू हो गई आपकी फोर और बी टू की वैल्यू हो गई आपकी थ्री। ये वैल्यू आपको रखना है, कहाँ पे रखना है? यहाँ पे रखना है, सेवन के प्लेस पर, जस्ट सेवन के प्लेस पर। तो सबसे पहले क्या करना है, देखो ये कैसे हो रहा है, फोर प्लस थ्री हो रहा है ना सेवन, तो आपको ऐसे ही रखना है। तो बाकी चीजें हम पहले एज इट इज राइट कर लेते हैं, सॉल्यूशन शुरू करते हैं। Let us factorise. So twelve x square minus seven x plus one. अभी देखो सिर्फ और सिर्फ सेवन पर चेंज होगा, बाकी चीजें सेम रहेंगी, तो उसको एज इट इज राइट कर लेंगे। ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस, इसके लिए थोड़ा सा स्पेस दे देंगे क्योंकि हमें ये लिखना है, एक्स प्लस वन। अब हमने बताया कि ये बी के इक्वल होता है, तो भाई यहाँ पर ये सेवन के प्लेस पर रखेंगे फोर प्लस थ्री, और यहाँ पर हम राइट करते हैं। और एक बार अगर आप ये अच्छे से कर ले गए तो आपकी सारी प्रॉब्लम solve हो जाएगी। यहाँ पे क्या करना है, इस x को इन साइड में मल्टीप्लाई कराना है, साथ ही साथ इस माइनस साइन को भी मल्टीप्लाई कराना है। तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, देखिए ये माइनस है और ये प्लस है तो माइनस आएगा, मतलब माइनस इंटू प्लस माइनस, और ये x मल्टीप्लाई होगा माइनस फोर एक्स। ये प्लस माइनस है और ये प्लस है तो minus multiply by plus become minus, और थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा प्लस वन। ठीक है, अब अगर आपने इतना कर लिया तो देखो आप ऐसे दो दो के पेयर एक बार सेलेक्ट कर लो ऐसे, ठीक है, टेम्परेरी करना है। अब यहां से देखो कि आप इससे और इससे कौन सा कोफिशिएंट, कौन सा फैक्टर कॉमन ले सकते हो। तो देखो ये फोर है, ये ट्वेल्व है, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर हम कॉमन ले सकते हैं। फिर यहां से देखो वेरिएबल में क्या कॉमन ले सकते हो, तो वेरिएबल में हम एक्स कॉमन ले सकते हैं। इसका टेबल पढ़ो, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री यहाँ पर राइट कर लो, एक एक्स माइनस हो गया तो क्या हो जाएगा एक्स, फोर वन जा फोर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो थ्री माइनस एक्स है तो थ्री माइनस एक्स यहाँ भी है। ऐसे केस में आपको यहाँ पर पहले तो माइनस साइन लगाना है और वन राइट करना है। देखो अगर तीसरे स्टेप से पहले, तीसरे टर्म से पहले माइनस साइन है तो माइनस साइन आपको कॉमन लेना ही होता है, ठीक है। और अगर ये थ्री एक्स प्लस वन में हमें कोई चेंज नहीं करना है तो हम वन कॉमन लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा माइनस वन, ब्रैकेट लगा करके आप एज इट इज लिख दो थ्री एक्स। अब देखो अगर आपने माइनस कॉमन लिया है तो ये प्लस का माइनस हो जाएगा, ये प्लस था यहाँ पर माइनस क्यों हुआ, क्योंकि हमने माइनस कॉमन ले लिया। अब देखिए ये three minus x, three x minus one, three x minus one same same है तो हम इसको कॉमन ले सकते हैं थ्री एक्स माइनस वन। तो यहाँ पर क्या बचेगा फोर एक्स, और यहाँ पर क्या बचेगा माइनस वन। तो ये हमारे क्या होंगे, ये हमारे फैक्टर्स होंगे, ठीक है।
आंसर। एक फैक्टर ये है, एक फैक्टर ये है, ये हमारे फैक्टर होंगे इस क्वेश्चन के। तो इसको आप राइट डाउन कर लीजिए। आपको आंसर में ये नहीं लिखना है, ठीक है, ये वाला चीज आपका रफ है तो ये आपको आंसर में नहीं लिखना है, सिर्फ ये वाला लिखना है।